नमस्कार दोस्तो आज कि इस वुडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक एप के बारे में जिस एप का नाम है उमंग इसे prevention of इंडिया ने लॉंज किया है ताकि सारे government के जितने भी government के schemes हैं जो भी government profit देती है citizens को हर sector में, E-PF sector में और loan sector में जो भी सेक्टर हुआ गवर्मेंट का एजुकेशनल इंसीचियूशनल जो भी हुआ उस सेक्टर में जो भी प्रॉफिक Лि जिन लोगों मिलता है उसको एक एप के द्वारा मिल जाएगी जो government की एप है उसका नाम है उमंग आप यहाँ पे देख सकते हैं यह screen पे उमंग है इसको हम open करेंगे इसको जैसे ही आप install करेंगे install करने के बाद आपको अपना mobile number डालना होगा उसका opt वो verify करने के बाद आपको अपना आधार काई डालना होगा और आधार काई डालने के बाद जो आपके आधार में register number होगा उसके भी यह copy जाएगा जिसको आपको type करने के बाद आप इस app में इंटर कर जाएंगे और इंटर करने के बाद दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यह उमंग एप है और आप देख सकते हैं यहां पर passport सेवा EPFO प्रधान मंत्री अवासी वजना उसके बाद आप देख सकते हैं किसान सुभीधा से लेके जितने भी तरह के सुभीधा मिलत हैं दोस्तों सरकार से जो भी हमें स्कीम मिलती है जो भी हमें profit मिलता है यहां पर आप देख सकते हैं यह पाच साला NPS crop insurance और जो भी सरकार स्कीम लाती है वो यहां पर अपडेट हो जाएंगे और आप यहीं से भी apply कर सकते हैं जैसे मैं आपको दिखाऊ EPFO का मैंने क्लिक किय EPFO पे और आप देख सकते हैं अब यहां से आपको employee centric और employer centric तो अगर आप job करते हैं तो आप इस पे click करेंगे employee पे और यहां पर आप अपना passbook देख सकते हैं view passbook, raise claim, claim भी कर सकते हैं आप विड्रॉल के लिए, pf settlement के लिए और track claim और कहां तक आपका process हुआ है claim का वो भी आप check कर सकते हैं तो जैसे मैं देखता हूं यह view passbook में तो आपको यहां पर डालना है UAN number तो इस तरीके से मैं इसको cancel कर देता हूं अभी मेरे पास UAN number नहीं है तो इस तरीके से दोस्तों आप all in one all in one जितने भी government की scheme है यह मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि हाँ एक ही app मे जितने भी government की scheme होंगे आपको बार-बार कहीं ढूलने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको सारा यहां पर मिल जाएगा सारे scheme के बारे में आप यहां पढ़ सकते हैं उसके बाद आप अपना state wise भी यहां पर select कर सकते हैं कि state में क्या हो रहा है आपके state में कोई अलग साइज scheme है तो उसके लिए भी आप देख सकते हैं जैसे कि आप state apply कर सकते हैं जैसे मैंने apply किया Delhi ठीक है अब यहां से आप देख पाएंगे कि Delhi government की जो भी scheme होगी आप यहां पर देख सकते हैं there is no currently there is no service available for Delhi to display अब यहां पर दिल्ली के लिए कोई नहीं है तो कुछ नहीं दिखा र मतलब respective state में तो यहां पर सोह होने लगेगा तो इस तरीके से दोस्तों आप सरकार के सभी scheme का पैदा उठा सकते हैं और कोई भी आप जो भी scheme है जो भी आपके बारे में confusion है किसी भी चीज़ के बारे में तो आप यहां पर आराम से पढ़ सकते हैं बिल्कुल जैसे कि passport सेवा है तो आपको passport बनाने से ले करके आपको passport के center से ले करके calculator यहां पर देख सकते हैं सब चीज़ आप पढ़ सकते हैं बिल्कुल A to Z ठीक है तो इस app को आप जरूर इंस्टॉल करें अपने phone में और बिल्कुल इसका फायदा उठा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए